जैसे हर एक जर्नी की शुरुआत जीरो से होती है, मेरी जर्नी की भी शुरुआत जीरो से है और इस जर्नी में आगे कितने जीरो आएंगे ये आपके सपोर्ट पे है। तो अगर काम अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
जबलपुर, बिहार एंड मालदा, अरे वेस्टर्न गुजरात है ना, you don't listen I cut. उसका है सब।
इतना गुस्सा आया है, इतना गुस्सा आया है, आधा भाषण मोदी को समर्पित होता है। मोदी ऐसा है, मोदी वैसा है, मोदी फलाना है।
कौन है तो सुनो।
लेकिन इस बार पॉलिटिकल पार्टीज Hindu Voters को क्यों टारगेट कर रहे हैं? के अगेंस्ट Communal Riots को प्रमोट करना, mamta Banerjee के Muslim Appeasement और बंगाल के कल्चर। आज के इस वीडियो में हम बंगाल की चुनाव में कौन जीतेगा कौन हारेगा इस पे फोकस ना करके Bengal Election और mamta Banerjee के 10 साल के कार्यकाल पे एक डीप एनालिसिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें Bengal Election के बैकग्राउंड को समझना चाहिए। 2011 में बंगाल में ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस ने 211 सीट जीते, जबकि बीजेपी केवल 3 सीट जीत पाई। तो इस चीज का 2021 इलेक्शन से कोई रिलेशन नहीं है। ये इस वजह से क्योंकि 2011 में तृणमूल कांग्रेस 30 सीट से एक सौ चौरासी सीट जीत जाती है, जबकि सीपीआई 176 सीट से 40 सीट पे आ जाती है। तो इस बैकग्राउंड को हम 2021 इलेक्शन से रिलेट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला सवाल खड़ा होता है कि बीजेपी 2021 इलेक्शन में 200 से ज्यादा सीट जीतने की दावा कर रही है, जबकि 2016 के इलेक्शन में केवल 3 सीट जीत पाई थी। तो क्या इस बात में कोई लॉजिक है? तो इस चीज को समझने के लिए हमें सबसे पहले mamta Banerjee के 10 साल के कार्यकाल को समझना होगा। तो आइए एक मिनट में हम समरी के तौर पे mamta Banerjee के 10 साल के कार्यकाल को समझते हैं। अगर पिछले 10 साल में mamta Banerjee ने सबसे ज्यादा किसी सेक्टर में काम किया है तो है एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर। टीचर्स को मंथली पेमेंट देना हो, रिटायर्ड टीचर्स को टाइमली पेंशन देना हो, अपने हेल्थ सेक्टर में काम के लिए mamta Banerjee की सरकार को विश्व ने भी सराहा है। mamta Banerjee की सरकार में लगातार एक साल तक पोलियो का कोई केस नहीं आता है तो 16 फरवरी 2012 को बिल गेट्स की फाउंडेशन इस चीज की प्रशंसा करती है और उस समय ये न केवल भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक सबसे बड़ा माइलस्टोन था। इन सबसे कई गुना ज्यादा mamta Banerjee Muslim Appeasement के लिए अपने 10 साल के इस कार्यकाल में जानी जाती है। 2016 में दुर्गा पूजा के इमर्शन पे बैन करना है क्योंकि अगले दिन मुहर्रम था, या फिर इलीगल रोहिंग्या माइग्रेंट्स को सपोर्ट करना है, हिंदू के अगेंस्ट Communal Riots पे कोई एक्शन नहीं लेना, या फिर मुस्लिम इमाम्स को पच्चीस सौ रुपए का स्टाइपेंड देना। यही कारण है कि आज बीजेपी अपना इलेक्शन हिंदू के अगेंस्ट Communal Riots को प्रमोट करना, mamta Banerjee के Muslim Appeasement और बंगाल के कल्चर पे लड़ रही है। एक सेंटेंस में हम mamta Banerjee के इस 10 साल के टेन्योर को कहें तो उन्होंने केवल मुस्लिम्स के लिए काम किया। अब हम Bengal Election में सबसे बड़ा रोल प्ले कर रही वोटर्स की बात करेंगे। तो अगर इन वोटर्स को हम रिलीजन के बेसिस पे बांटे तो 70% हिंदू हैं जबकि 27% मुस्लिम्स हैं। अभी तक Bengal Election में Muslim Voters गेम चेंजिंग साबित हो रहे हैं, लेकिन इस बार का माहौल कुछ और है। पार्टी ज्यादा टारगेट Hindu Voters को कर रही है। ऐसा क्यों, हम वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम उन डिस्ट्रिक्ट्स और उन कम्युनिटी की बात करेंगे जो इस बार के इलेक्शन में गेम चेंजिंग साबित होने वाले हैं और पॉलिटिकल पार्टीज उन पे ज्यादा टारगेट कर रही है। सबसे पहले matua Class, इनका नंबर 2 करोड़ से भी ज्यादा और लगभग 70 से भी ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज पर इनका असर है। इनकी वैल्यू इस इलेक्शन में आप इस बात से अंदाजा लगाइए कि अमित शाह खुद इनके यहाँ आकर भोजन किए, इनके यहाँ कई रैलियां की और mamta Banerjee, जेपी नड्डा, सभी लोग, सभी पॉलिटिकल पार्टी इनका सपोर्ट अपनी ओर लेना चाहते हैं, क्योंकि इस बार के इस इलेक्शन में ये Game-changer साबित हो सकते हैं। मुर्शिदाबाद, मालदा और उत्तर दिनाजपुर इस बार के इलेक्शन में Game-changer साबित हो सकते हैं। ये तीन डिस्ट्रिक्ट्स 43 से भी ज्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज को कवर करती है और ये खास बात यह है कि ये बांग्लादेश बॉर्डर के पास है और यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा पॉपुलेशन पोस्ट पार्टीशन रिफ्यूजीज की है। तो बीजेपी वादा कर रही है कि CAA जब बंगाल में लगेगा तो इन्हें भारतीय नागरिकता मिल जाएगी। तीसरा क्लास जो Vote Bank साबित हो सकता है वो है ओबीसी। बंगाल में ओबीसी पॉपुलेशन लगभग 45% है, जिसमें से 26% मुस्लिम्स हैं और 19% हिंदू हैं। यही कारण है कि mamta Banerjee ने मुस्लिम्स ओबीसी को 10% रिजर्वेशन दे रखा है। तो सभी पॉलिटिकल पार्टी इस कैटेगरी का, इस क्लास का सपोर्ट अपनी ओर खींचना चाहता है, क्योंकि जिस साइड ये जाएंगे ज्यादा से ज्यादा सीट वो पार्टी ले जाएगी। इतिहास गवाह है कि Bengal Election का Game-changer जो साबित हुआ है, जो क्लास हुआ है मुस्लिम। लेकिन इस बार पॉलिटिकल पार्टीज Hindu Voters को क्यों टारगेट कर रहे हैं? अगर आप देखें mamta Banerjee, बीजेपी दोनों दुर्गा पूजा, बसंत पंचमी, मतलब Hindu Voters को कहीं ना कहीं टारगेट कर रहे हैं कि Hindu Voters बस उनके तरफ आ जाए तो इलेक्शन हम जीत जाएंगे। ऐसा क्यों? बीजेपी इसका सबसे पहला कारण ये देख रही है कि 2019 लोकसभा इलेक्शन में उसने इसी चीज को अपनाया और Hindu Voters को टारगेट किया और 53% Hindu Voters ने उन्हें वोट भी किया, जिस कारण वे 18 लोकसभा सीट्स जीत गए, जो कि तृणमूल कांग्रेस से केवल चार कम था। दूसरा और सबसे बड़ा कारण कि इस बार के इलेक्शन में कई मुस्लिम पार्टीज खड़ी हैं जो कि Muslim Voters को डिवाइड कर देगी, मुस्लिम Vote Bank को डिवाइड कर देगी। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी इंडियन सेकुलर फ्रंट जैसी और भी कई रीजनल पार्टीज हैं जो इस बार Muslim Voters को डिवाइड कर देगी। यही कारण है कि इस बार के इलेक्शन में बीजेपी, तृणमूल कांग्रेस, हर कोई Hindu Voters को टारगेट कर रहा है। तो बीजेपी का 200 से ज्यादा सीट्स जीतने का दावा करने के पीछे कहीं ना कहीं ये कारण है कि वो matua बांग्लादेश बॉर्डर के पास डिस्ट्रिक्ट्स और Hindu Voters को अपने तरफ देखता है। वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको एक सर्वे दिखाना चाहूंगा। आप इस सर्वे को देखिए और कमेंट सेक्शन में अपने थॉट्स को ड्रॉप कीजिए कि आप क्या सोचते हैं Bengal Election के बारे में। और मेरा काम ऐसे ही इंपॉर्टेंट इश्यूज और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आसान भाषा में आप तक पहुंचाने का है। तो अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आगे जब भी मैं ऐसे रियलिटी टॉक्स और रियलिटी कन्वर्सेशन ऐसे इंपॉर्टेंट इश्यूज पे करूं तो उसकी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप अगर मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम, ट्विटर, कू जैसे सोशल मीडिया ऐप पे आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, वापस फिर होगी मुलाकात एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।